हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करेंगे पटवारी परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर की जो MORNING SHIFT हुई है उसमें जो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हम आज डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्वेश्चन पूछा गया था नेशनल साइंस डे किस साइंटिस्ट के लिए सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो है सीवी रमन जी के लिए। और ये कब होता है, तो ये होता है ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी को। ये क्वेश्चन पूछा गया है। Next question, international earth day कब होता है, तो इंटरनेशनल अर्थ डे जो रहता है वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल को होता है, तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भीम बेटिका किस जिले में आता है, तो भीम बेटिका जो है वो रायसेन जिले में आता है, तो इसका आंसर हो जाएगा रायसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था राष्ट्रपति के द्वारा जारी अध्यादेश कितने दिन के लिए मान्य रहता है, तो राष्ट्रपति के द्वारा जारी अध्यादेश जो रहता है वो छह महीने के लिए मान्य रहता है, तो सिक्स मंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ऑथर ऑफ मालगुडी डे कौन है, तो वो है आर के नारायण, तो आर के नारायण इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कटनी जिला बनने से पहले किस जिले का हिस्सा था, तो कटनी जिला बनने से पहले वो जबलपुर, तो ये जबलपुर से अलग हुआ था तो जबलपुर जिले का हिस्सा था, तो इसका आंसर हो जाएगा जबलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उमा भारती के बाद कौन सीएम बना, तो उमा भारती के बाद जो सीएम बना है उसका नाम है बाबूलाल गौर, तो उसका आंसर है बाबूलाल गौर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आगर मालवा में कौन सी नदी, आगर मालवा में कौन सी नदी बहती है, तो आगर मालवा में जो नदी बहती है उसका नाम है लखुंदर, तो उसका नाम है लखुंदर, इसका आंसर हो जाएगा लखुन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पहला डिस्ट्रिक्ट आइसलैंड कौन सा है, तो पहला डिस्ट्रिक्ट आइसलैंड जो है वो है मानजुली असम, मानजुली असम में है, उसका नाम है मानजुली। तो पहला डिस्ट्रिक्ट आइसलैंड जो है वो मानजुली है जो कि असम में पड़ता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था Jallikattu released to which state, तो इसका आंसर है तमिलनाडु, तो इसका आंसर है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जलियांवाला बाग में सभा किस लिए बुलाई गई थी, तो जलियांवाला बाग में जो सभा बुलाई गई थी वो रोलेट एक्ट का विरोध करने के लिए, तो रोलेट एक्ट का विरोध करने के लिए बुलाई गई थी।
रॉलेट एक्ट का विरोध करने के लिए बुलाई गई थी थर्टीन ऑफ़ अप्रैल को, थर्टीन अप्रैल 1919 को, उन्नीस उन्नीस, नाइनटीन नाइनटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एमपी के कितने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं? तो जो एमपी में लोकसभा की सीटें वो है 29, तो इसका आंसर है 29। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था किस विटामिन में मेटल कंपोनेंट पाया जाता है? तो उसका आंसर है विटामिन बी ट्वेल्व में मेटल कंपोनेंट पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा विटामिन बी ट्वेल्व। तो इसका आंसर हो जाएगा vitamin B twelve. Next question पूछा गया था first Indian women Olympic medal winner का क्या नाम है? तो इसका नाम है कर्णम मलेश्वरी। तो जो है वो कर्णम मलेश्वरी है। तो फ़र्स्ट इंडियन वुमेन जिसने ओलंपिक मेडल विनर जीता है तो उसका नाम है कर्णम मलेश्वरी। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था केंद्रीय उर्वरक संस्थान से क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको आप देख लेंगे। ओके, आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे मैं जो भी आगे आने वाले वीडियोस अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। Thank you.